चलो तो अपन पूरा चैप्टर 1 फिजिक्स का चैप्टर 1 और चैप्टर 2 पढ़ चुके हैं, मोशन और force and laws of motion पूरा कंप्लीट हो चुका है। और आज अपन टारगेट रखेंगे कि विद इन 50 मिनट्स अपन दोनों चैप्टर को रिवाइज करें। अपन ये चैप्टर रिवाइज करने वाले हैं विथ दिस नोट्स। अगर आपको ये नोट्स चाहिए, अगर आप Surajpur के निवासी हैं तो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ये पूरी के पूरे नोट्स मिल सकते हैं। आपको सिर्फ आना है Edu Mansion पर और आपको पूरे के पूरे नोट्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो इस, इस नोट्स से अपन रिवाइज करेंगे। मैं फिर से बता देता हूं, ये लेक्चर उनके लिए नहीं है जो पहली बार मोशन और force and laws of motion पढ़ रहे हैं। ये उनके लिए है जो थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं स्कूल में या कहीं पर और रिवीजन चाहते हैं, उनके लिए ये लेक्चर्स हैं। ठीक है, तो आर यू रेडी? स्टार्ट।
Yes.
चलो, तो सबसे पहले चैप्टर में पढ़ेंगे क्या मोशन में। मोशन होता क्या है, रेस्ट क्या होता है, है ना, speed, velocity, acceleration, average speed, distance, displacement तो लिखा ही नहीं यहाँ पर। चलो डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट पढ़ेंगे, इक्वेशन पढ़ेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्राफ, फिर सर्कुलर मोशन, ये पूरा का पूरा पढ़ना है। आप पढ़ चुके हो, रिवीजन होगा तो पूरा कंसंट्रेशन के साथ। ये ऑलरेडी आपके पास प्रिंटेड है तो आपको लिखने का कोई आवश्यकता नहीं है। ठीक है, अगर आपको पीडीएफ भी चाहिए तो भी आप मुझे कॉल कर सकते हैं, आपको मेरा नंबर जो है डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। ठीक है, चलो, तो अपन ने सबसे पहले बताया था मोशन है क्या और रेस्ट क्या है। क्या ये बिल्डिंग रेस्ट पर है? क्या ये बिल्डिंग, ये पूरी की पूरी बिल्डिंग रेस्ट पर है आपके रेस्पेक्ट में? लेकिन कोई बाहर अगर इस से देख रहा होगा तो अर्थ तो गोल घूम रही है, तो अर्थ के साथ ही घर, पूरा का पूरा बिल्डिंग भी क्या कर रहा है, गोल घूम रहा है, तो रेस्ट पे नहीं है। तो इसीलिए आप किसी भी चीज को आप बोलोगे सर सन, सन रेस्ट पे है। अरे भैया सन रेस्ट पे कैसे होगा? पूरी की पूरी अपनी जो सोलर सिस्टम है वो तेजी से अपने मिल्की वे में गोल घूम रही है। अच्छा, अपने पूरे मिल्की वे गैलेक्सी के जो सेंटर का जो ब्लैक होल है, क्या वो रेस्ट पे है? नहीं भैया, अपनी पूरी मिल्की वे गैलेक्सी तेजी से चल रही है, है ना। तो आप किसी भी चीज को एब्सोल्यूट रेस्ट और मोशन डिफाइन नहीं कर सकते, आप सिर्फ किसी के रेस्पेक्ट में कर सकते हो। तो दो चीज के रेस्पेक्ट में, एक तो किसी रेफरेंस में रेफरेंस पॉइंट और दूसरा टाइम। दूसरा क्या है? समय। सबसे ज्यादा पावरफुल टाइम। अगर टाइम डिफाइन ना करो और कोई रेस्पेक्टिव किसके रेस्पेक्ट में देख रहे हो, अगर आप ये डिफाइन ना करो तो आप मोशन को डिफाइन नहीं कर सकते। तो अपन ने मोशन क्या डिफाइन किया है? Simple, if object changes its position continuously, अगर कोई लगातार अपनी जगह चेंज कर रहा है with respect to reference point and time, दो चीज के रेस्पेक्ट में, कौन कौन सी दो चीज? रेफरेंस पॉइंट और टाइम। तो क्या याद रखना है कि कभी भी कोई भी अगर मोशन देखना है तो दो चीज के रेस्पेक्ट में, एक तो रेफरेंस फ्रेम और दूसरा टाइम। अगर इसके रिस्पेक्ट में कोई अपनी जगह चेंज कर रहा है कंटिन्यूअसली तो अपन उसको क्या बोलेंगे? मोशन। नहीं तो क्या बोलेंगे? रेस्ट। अब मोशन को डिफाइन करने के लिए कुछ और टर्म है, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट।
आपने जो एक्चुअल में रास्ता ट्रैवल किया अपने घर से यहाँ स्कूल आने के लिए, कोचिंग आने के लिए, वो क्या है आपका डिस्टेंस। एक्चुअल पाथ जो आपने ट्रैवल किया है, मान लो आप यहाँ से ये जो गए तो ये जो पूरी दूरी है यहाँ से लेकर के यहाँ तक की, वो क्या है? डिस्टेंस। और ये जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है घर से लेकर के स्कूल के बीच में जो शॉर्टेस्ट, यही है सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, इसको क्या बोलेंगे? डिस्प्लेसमेंट। बात समझ में आई? जो एक्चुअल पाथ, तो पहला डिफरेंस तो ये आ गया, डिस्टेंस क्या है? डिस्टेंस है actual path taken by the object, और डिस्प्लेसमेंट क्या है? Shortest path between initial and final point. बात समझ में आई? पक्का? चलो ठीक है। तो होता क्या है समझ में आ गया, दोनों दूरी बताते हैं पर अलग हैं, दोनों दूरी बता रहे हैं, दोनों, ये भी दूरी बता रहा है, ये भी दूरी बता रहा है, ये सबसे छोटी दूरी और ये एक्चुअल दूरी है ना, दोनों दूरी बता रहे हैं लेकिन दोनों क्या है? अलग। एक सबसे छोटी दूरी बता रहा है और एक एक्चुअल दूरी बता रहा है। बात समझ में आई? ठीक है। अच्छा, यहाँ पर भी एक नंबर था, इस नंबर पे कॉल ना करें, ये नंबर बंद हो चुका है। चलो आगे, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के बीच में डिफरेंस है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। या तो डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट के बीच में डिफरेंस आ जाएगा आपका क्वेश्चन पेपर में, या स्पीड और वेलोसिटी, है ना। और याद रखना, अगर दो नंबर का आता है तो कम से कम तीन डिफरेंस लिखना ही है। खुद सोचो, दो मार्क्स के लिए या तीन मार्क्स के लिए आप लिखते हो ना आधा पेज, तो आप थोड़ा तो डिफरेंस लिखोगे, फिर आप ये नहीं बोल सकते सर दो डिफरेंस लिखा है मैंने, दो मार्क्स का था, दो मार्क्स दो, नहीं भैया नहीं मिलेगा। समझ में आया? और अगर है, मान लो कहीं पर है, आपको मालूम है कि छह सात डिफरेंस होते हैं, अगर दो नंबर का आया तो आपको चार डिफरेंस तो लिखने ही लिखने चाहिए, तीन नंबर का आया तो छह डिफरेंस अगर होते हैं, नहीं होते हैं तो फिर तो भाई जितने होते हैं उतने ही लिखो। समझ में आया क्या कहना चाह रहा हूं मैं? ठीक है, चलो। तो सबसे पहला क्या है कि एक्चुअल पाथ डिस्टेंस, और सबसे शॉर्टेस्ट पाथ क्या है वो डिस्प्लेसमेंट। दूसरा, डिस्टेंस जो है वो स्केलर क्वांटिटी है और डिस्प्लेसमेंट जो है वो आपकी क्या है? वेक्टर क्वांटिटी। स्केलर और वेक्टर, मैंने बताया था स्केलर वेक्टर क्या होता है, जिसमें खाली पूछना पड़े कितना, वो स्केलर, जिसमें पूछना पड़े कितना और कहां, वो वेक्टर। तो डिस्प्लेसमेंट में आपको पूछना पड़ेगा कि अच्छा भैया दो मीटर का डिस्प्लेसमेंट हुआ किधर, east west north south right right left, X axis में वाई एक्सिस में, पॉजिटिव है नेगेटिव, समझ में आया? लेकिन डिस्टेंस भैया यहाँ से अंबिकापुर की डिस्टेंस है चालीस किलोमीटर। अब वो भाई कोई स्ट्रेट लाइन थोड़ी है जो आप डायरेक्शन बताओगे, आपने इधर भी गया उधर भी गए, इधर उधर टर्निंग लिया ना बहुत बार, तो उसमें कोई डायरेक्शन नहीं होती। तो एक है स्केलर और एक है वेक्टर। फिर क्या डिफरेंस है? आ, अगर हाँ कोई भी ऑब्जेक्ट मूव किया है तो डिस्टेंस जीरो, लेकिन डिस्प्लेसमेंट जीरो। आप घर से निकले हो, कोचिंग आए हो, वापस घर जाओगे तो आपकी गाड़ी का डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया? जीरो, क्योंकि जहां इनिशियल वही फाइनल, तो शॉर्टेस्ट पाथ तो जीरो हो गया। तो अगर ऑब्जेक्ट मूव किया है तो डिस्टेंस जीरो नहीं हो सकता, लेकिन डिस्प्लेसमेंट जीरो हो सकता है। ठीक है, और डिस्टेंस जो है वो आपका सिर्फ पॉजिटिव या जीरो हो सकता है और डिस्प्लेसमेंट आपका पॉजिटिव नेगेटिव जीरो तीनों हो सकता है, क्योंकि वेक्टर क्वांटिटी है ना। अगर इस डायरेक्शन को पॉजिटिव माना तो ये नेगेटिव, ऊपर को पॉजिटिव माना तो नीचे negative. Is that clear? Difference बता चुका हूं पहले, अभी रिवाइज करा रहा हूं, बैठ रहा है दिमाग में पक्का? अपने अपने दिमाग से पूछ लो, बैठ रहा है ना? चलो आगे, ठीक है। चलो अब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बराबर कब होंगे? अब हाँ, सबसे पहली बात, डिस्टेंस जो है आपका डिस्प्लेसमेंट से हमेशा ज्यादा होगा। अरे क्योंकि सबसे छोटे को तो डिस्प्लेसमेंट बोला, अगर एक चीज कोई सबसे छोटी है तो बाकी उससे बड़ी होगी ना, आगे ना। मैं बोल दूं दो चीजें हैं और दोनों में एक अगर छोटी है तो दूसरी उससे बड़ी हो गई, तो अपन ने बोला डिस्प्लेसमेंट सबसे छोटा है, मतलब डिस्टेंस उससे बड़ा हो गया। लेकिन वो बराबर भी हो सकता है, या तो बड़ा होगा या बराबर। बराबर कब होगा? तो कई लोग बोलते हैं खाली जब पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में चले। ना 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 ना, जब पार्टिकल स्ट्रेट लाइन में चले और सेम डायरेक्शन में, पलटी नहीं मारना चाहिए। अगर गाड़ी ने पलटी मार ली, मार ली, मैं उधर जा रहा था, अगर मैं खाली स्ट्रेट लाइन में चल रहा हूं और सेम डायरेक्शन में चल रहा हूं तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट क्या होगा? सेम। लेकिन अगर मैंने पलटी मार ली तो फिर डिस्प्लेसमेंट कम हो जाएगा, समझ रहे हो? फिर डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम नहीं रहेगा। याद रहेगा कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट इक्वल कब होता है? When particle या object travel in a straight line and in same direction. ठीक है, हाँ बोलो कब होता है?
जब एक ही डायरेक्शन में जाए।
And in a straight line, या कांस्टेंट वेलोसिटी भी बोल दोगे तो भी काम चल जाएगा। कांस्टेंट, वैसे कांस्टेंट वेलोसिटी खाली बोलने से भी काम नहीं चलेगा, क्योंकि और भी तो है ना। मैं कांस्टेंट वेलोसिटी से ना जाऊं लेकिन एक स्ट्रेट लाइन में और सेम डायरेक्शन में जाऊं तब भी तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बराबर होगा। समझ रहे हो मेरी बात? मैं चला रुक गया, चला रुक गया, तब भी तो मेरा डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट बराबर होगा, जब तक मैं पलटी ना मारूं। Is that clear? आगे बढ़ते हैं। स्केलर क्वांटिटी वेक्टर क्वांटिटी क्या होती है बता दिया है ना। डोरेमोन भी बता रहा है सिंपल, सिर्फ कितना पूछना पड़े तो स्केलर, और कितना और कहां पूछना पड़े तो वेक्टर। ठीक है, Surajpur वासी जितने भी हैं ये पूरे के पूरे print out free of cost notes आप Edu Mansion से कलेक्ट कर सकते हैं। Edu Mansion Ketka road Surajpur. Speed and velocity, अब दोनों रफ्तार बताते हैं। क्या बताते हैं? कोई ऑब्जेक्ट कितना तेज चल रहा है या कितना धीरे, ये अपन किससे जानकारी मांगते हैं? स्पीड और वेलोसिटी। ये दोनों ऐसी क्वांटिटी हैं जो आपको ये बताएगी कोई ऑब्जेक्ट कितना तेज चल रहा है या धीरे। दोनों इस एक ही चीज बता रहे हैं, फिर क्या अंतर है? हाँ, एक जो है वो आपका डायरेक्शन में नहीं बता रहा किसी भी पर्टिकुलर, कहीं पर भी आप जाओ टोटल आपने कितना चला पर सेकेंड, और एक बताएगा किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में। ये अंतर है। जैसा जैसा डिफरेंस था डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में, वैसा ही डिफरेंस है किसमें? स्पीड और वेलोसिटी में। क्योंकि स्पीड अपन ने डिफाइन किया, दोनों रफ्तार बताते हैं लेकिन दोनों अलग हैं। जैसे डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों दूरी बताते थे लेकिन दोनों अलग थे, वैसे ही स्पीड और वेलोसिटी दोनों रफ्तार बता रहे हैं लेकिन दोनों क्या है?
दोनों क्या है? अलग, ठीक है। अगर आप डायरेक्शन के साथ देखोगे तो वेलोसिटी और डायरेक्शन के बिना देखोगे तो स्पीड, ठीक है। Distance travel in 1 second is called speed. एक सेकेंड में ऑब्जेक्ट ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, that is defined as speed. मतलब डिस्टेंस बाय टाइम, मतलब डिस्टेंस की ऐसा यूनिट क्या है? मीटर, और टाइम की सेकेंड, ठीक है। डिस्टेंस की क्या है? मीटर, और टाइम की सेकेंड, तो ऐसा यूनिट क्या हो गई? मीटर पर सेकेंड। इसको कुछ नाम नहीं दिया, इसको मीटर पर सेकेंड ही पढ़ते हैं, ठीक है। तो what is SI unit of speed? What is SI unit of velocity? भाई क्वांटिटी तो सेम है ना, क्वांटिटी दोनों सेम है तो यूनिट भी दोनों क्या होगी? सेम, ठीक है। दोनों की बस अंतर क्या है कि स्पीड जो है वो स्केलर क्वांटिटी है और वेलोसिटी जो है वो क्या है? वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है। बाकी पूरे डिफरेंस आप लिख सकते हो। अगर ऑब्जेक्ट चल रहा है तो स्पीड नेगेटिव नहीं हो सकती, जीरो हो सकती है, पॉजिटिव हो सकती है, नेगेटिव नहीं हो सकती, लेकिन वेलोसिटी पॉजिटिव नेगेटिव जीरो तीनों हो सकती है। बात समझ में आई? स्पीड जो है आपकी हमेशा ज्यादा होगी या बराबर होगी किससे? वेलोसिटी से। सारे डिफरेंस बाकी आ जाएँगे क्योंकि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट पर यूनिट टाइम को ही तो अपन क्या बोल रहे हैं? स्पीड और वेलोसिटी। समझ में आ रहा है? पक्का है ना? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बता दिया यूनिफॉर्म मोशन। अब ध्यान से सुनो, कई बार कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं यूनिफॉर्म मोशन में और यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन में, दोनों में अंतर क्या है मैं आपको यही बता देता हूं। अब मैं बता सकता हूं क्योंकि अब आप पूरा चैप्टर पढ़ चुके हो। ऐसा नहीं है कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड मोशन आपको पढ़ाना बाकी है, पढ़ चुके हो ना पूरा, है ना। मैं फिर से बता दे रहा हूं, ये लेक्चर फर्स्ट टाइमर के लिए नहीं है, जो एक बार पढ़ चुके हैं उनके लिए है आज का लेक्चर, रिविजन लेक्चर, नहीं तो पूरा ऊपर से जाएगा, ठीक है। यूनिफॉर्म मोशन और uniformly accelerated motion. Uniformly accelerated में स्पीड बढ़ रही है, क्या हो रही है? वेलोसिटी बढ़ रही है, लेकिन बराबर बढ़ रही है, यूनिफॉर्मली बढ़ रही है, तो उसको बोलते हैं यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। लेकिन जब अपन बात करते हैं यूनिफॉर्म मोशन की, मतलब मोशन ही पूरा यूनिफॉर्म है, मतलब वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही। पहले अगर 2 मीटर पर सेकंड थी तो फिर भी बाद में भी 2 मीटर, 2 मीटर, 2 मीटर, 2 मीटर, 2 मीटर पूरी, मतलब स्टार्टिंग के अगर 2 सेकंड में कितना चला 2 मीटर, तो फिर अगले 2 सेकंड में कितना चलना चाहिए? नहीं, पहले चार, चार मीटर चला ना, पहले 2 सेकंड में 4 चला, फिर 2 सेकंड में 4, फिर 2 सेकंड में 4, बराबर दूरी चल रहा है बराबर टाइम में। तो अपन क्या बोलते हैं, when object travel equal displacement in equal interval of time. जब कोई भी ऑब्जेक्ट बराबर डिस्प्लेसमेंट करे बराबर समय में, मतलब स्पीड पूरे में सेम, अरे distance by time, distance by time, distance by time same हो जाएगी ना, तो अगर पूरा स्पीड क्या हो जाता है जाए सेम, तो अपन उसको क्या बोलते हैं? यूनिफॉर्म मोशन। क्या बोलते हैं?
Uniform motion.
आवाज नहीं आई, क्या बोलते हैं?
Uniform motion.
इतना ही तेज चिल्लाते हो, इससे ज्यादा आज तक कभी नहीं चिल्लाए। क्या बोलते हैं?
Uniform motion.
हाँ, ऐसे चिल्लाना है, ठीक है।
हाँ ठीक है, क्या आगे बढ़े? यूनिफॉर्म मोशन समझ में आ गया। यूनिफॉर्म मोशन मतलब स्पीड कांस्टेंट, वेलोसिटी कांस्टेंट। बात समझ में आई? बराबर दूरी ट्रैवल करे बराबर समय में तो उसको बोलते हैं यूनिफॉर्म मोशन, और नहीं तो क्या बोलते हैं उसको? नॉन यूनिफॉर्म मोशन। ठीक है, सर्किट सिंपल भाषा में बता भाई, स्पीड कांस्टेंट तो यूनिफॉर्म, नहीं तो नॉन यूनिफॉर्म, एकदम सिंपल भाषा में। अब आ जाते हैं एवरेज स्पीड, इसकी क्या जरूरत पड़ी? हाँ ठीक है, तो एवरेज स्पीड, अब एवरेज स्पीड की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि भाई बताओ, अगर तुम यहाँ से कहीं पर भी जा रहे हो, मान लो अपने घर जा रहे हो, तो आपकी गाड़ी की स्पीड एकदम यूनिफॉर्म होती है क्या? कम ज्यादा होती है कि नहीं? पहले रुकी हुई है तो जीरो में है ना, फिर खाली खाली रोड दिखेगा तो तुम्हारे अंदर का ऋतिक रोशन जग जाएगा, पूरा फुल एक्सेलरेशन एक्सेलरेटर लोगे, है ना। फिर उसके बाद कहीं क्राउड आ गया, भीड़ आ गए, अभी बारिश का टाइम है, पूरे रोड में गाय बैठे रहती हैं, तो फिर धीरे करोगे, ब्रेक मारोगे, रोकोगे, है कि नहीं? तो गाड़ी की स्पीड आपकी कांस्टेंट नहीं है, कम ज्यादा कम ज्यादा हो रही है। फिर अगर मेरे को पूरे मोशन के बारे में, यहाँ से जब आप घर गए, उस पूरे मोशन के बारे में जानना है कि आपकी रफ्तार क्या थी, तो मैं कौन सी रफ्तार बताऊंगा? रफ्तार तो बदल रही है, तो मैं क्या बताऊंगा? एवरेज स्पीड। बात समझ में आई कि टोटल दूरी कितनी थी, मान लो दो किलोमीटर, और आपने कितने देर में ट्रैवल किया, मान लो दस मिनट, तो दो किलोमीटर बाई दस मिनट, मिनट मतलब टेन बाई सिक्सटी आवर्स में करोगे ना, है ना, तो कितना आ जाएगा आपका? बारह किलोमीटर पर आवर, बारह किलोमीटर पर आवर। अरे two by ten by sixty, तो सिक्सटी ऊपर जीरो जीरो कट गया, six into two twelve, twelve kilometre per hour. तो ये जो ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर आया, ये क्या आया? एवरेज स्पीड। एक बात याद रखना, पास आओ, एवरेज स्पीड से गाड़ी की रफ्तार ज्यादा भी हो सकती है और कम भी। एक्चुअल स्पीड, एवरेज स्पीड क्या बता रही है? ओवरऑल मोशन के बारे में बता रही है। क्या बता रही है? ओवरऑल मोशन। जैसे मान लो आप यहां से अगर मुंबई भी जा रहे हो तो टोटल मुंबई मान लो दस घंटा लगा, तो टोटल दस घंटे को आपका एक वर्ड में बता देगी कि टोटल रफ्तार वो क्या है, एवरेज स्पीड, पूरे मोशन के बारे में बताती है। और आपके एक्चुअल गाड़ी की रफ्तार उससे ज्यादा भी हो सकती है, उससे कम भी। याद रहेगा पक्का? चलो ठीक है। तो ratio of total distance covered by object and the total time taken is called average speed. Average speed होती है total distance by total time. ठीक है, average speed tells us about overall motion, पूरे मोशन के बारे में बताता है। ये नोट्स मैं दे रखा हूं, कभी पढ़े भी हो, एक बार रीड मारे इस नोट्स को कि मेरी मेहनत पूरी बेकार।
पढ़े हो पक्का? पूछूँगा सवाल, रुको अभी। अब आता है इंस्टेंटेनियस स्पीड। गाड़ी में देखा स्पीडोमीटर, जिसकी कई राउडी लोग फ़ोटो खींच खींच के डालते हैं गाड़ी को अस्सी में भगाने के बाद फ़ोटो खींच के, है? तुम भी करते हो? कई लोगों की आदत है गाड़ी को फुल स्पीड में, है, फिर स्नैप डालते हैं उसका खींच के। तो भाई जब आपने स्नैप खींची, फ़ोटो खींची, तो उस समय की स्पीड बता रहा था वो, और वो किस समय का था? वो उसी समय का था जिस समय आपने फ़ोटो खींची, ना तो उसके बाद का ना तो उससे पहले का, पर्टिकुलर टाइम का। मान लो मैंने फ़ोटो खींची चार चार मिनट पंद्रह सेकंड में, है ना, तो वो एग्जैक्टली चार मिनट पंद्रह सेकंड में गाड़ी की क्या रफ्तार थी वो बता रहा है पर्टिकुलर टाइम में, ना तो पीछे ना तो आगे। उसको बोलते हैं इंस्टेंटेनियस स्पीड। इंस्टेंट मतलब सेम टाइम पे, इंस्टेंट पे। इंस्टेंट सुना होगा ना, इंस्टेंट नूडल ये सब भाई बना बनाया डालो तुरंत बन जाएगा। इंस्टेंट, इंस्टेंटेनियस, इंस्टेंट, इंस्टेंट का मतलब पर्टिकुलर टाइम पे तुरंत। तो इंस्टेंटेनियस स्पीड मतलब एक पर्टिकुलर टाइम में जो गाड़ी की रफ्तार है वो क्या है? इंस्टेंटेनियस स्पीड। इंस्टेंटेनियस स्पीड कौन बताता है? स्पीडोमीटर। ये जो डिवाइस है जो स्पीड बताता है गाड़ियों में, इसको क्या बोलते हैं?
Speedometer.
क्या बोलते हैं?
Speedometer.
इससे ज़्यादा तेज नहीं चिल्लाते हो क्या तुम लोग कभी? कभी लड़ाई झगड़ा किए हो? बस इतने दूध से धुले तो नहीं दिख रहे हो मेरे को तुम लोग। हाँ, चिल्लाए नहीं हो इससे तेज कभी? इंस्टेंटेनियस स्पीड कौन से इंस्ट्रूमेंट से नापते हैं?
Speedometer.
थोड़ा और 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 तेज। क्या भैया लकी जी? हाँ चलो ठीक है। और हाँ ये देखो स्पीडोमीटर में नीचे एक ये ऐसा एक स्क्रीन होता है जो टोटल डिस्टेंस बताता है। क्या बताता है? टोटल डिस्टेंस। डिस्प्लेसमेंट मत लिख देना, आपकी गाड़ी रोज पूरा Surajpur घूम के वापस वहीं आके खड़े होती है तो फिर तो डिस्प्लेसमेंट जीरो दिखाना चाहिए, है ना, लेकिन वो बढ़ते जाता है। वो क्या बताता है? एक्चुअल डिस्टेंस। बात समझ में आई? और इसको बोलते हैं ओडोमीटर। क्या बोलते हैं?
Odometer.
Odometer is a device that use to measure total distance travelled by any automobile, है ना। ऑटोमोबाइल मतलब गाड़ी। आगे बढ़ते हैं, एक्सेलरेशन। ठीक है, ठीक है, जल्दी, कितना समय हो गया? सत्रह मिनट हो गए, अभी तक एक चैप्टर नहीं हुआ है। पचास मिनट में दो चैप्टर करने थे, मतलब सात मिनट बाकी है, जल्दी से चलो। एक्सेलरेशन, अब क्या है? एक्सेलरेशन। आप घर से निकले मस्त तैयार वैयार होके कोचिंग जाने के लिए, आपने देखा समय कि अरे मैं तो लेट हो गया, हाँ फोर थर्टी हो गया जैसे ये, हाँ फिर आप क्या करोगे, गाड़ी में बैठोगे, तुरंत एक्सेलरेटर बढ़ाओगे, तो उससे क्या होगा, आपकी गाड़ी की रफ्तार जल्दी बढ़ेगी। और वहीं आप पंद्रह मिनट बीस मिनट पहले रेडी हो गए, है ना, साढ़े चार बजे की क्लास थी, चार बजे रेडी होके निकल गए, तो अब आप क्या आराम से मौसम के मजे लेते हुए धीरे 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 गाड़ी का स्पीड बढ़ाओगे, धीरे धीरे एक्सेलरेट लोगे ना। एक्सेलरेटर बोलते हैं, पता है कि नहीं? सुना तो होगा ही, गाड़ी चलाते होगे तो एक्सेलरेटर। तो एक्सेलरेटर क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि वो गाड़ी को क्या करता है? एक्सेलरेट। क्या करता है? क्या करता है?
एक्सेलरेशन का मतलब होता है स्पीड बढ़ना और स्पीड घटना, दोनों को बोलते हैं। पॉजिटिव एक्सेलरेशन मतलब बढ़ना, नेगेटिव एक्सेलरेशन मतलब घटना। बात समझ में आई? जैसे जूम बड़े करने को भी बोलते हैं, छोटे करने को भी जूम बोलते हैं, पता है कि नहीं? जूम इन जूम आउट, है ना? छोटे करने को भी भैया जूम ही बोलते हैं, लेकिन जूम वर्ड से अपने दिमाग में क्या आता है? बड़ा, है ना? बट एक्चुअल में जूम वर्ड मतलब है शेप का चेंज होना, बड़ा या छोटा। बात समझ में आई? उसी तरीके से एक्सेलरेशन का मतलब है रफ्तार का चेंज होना, चाहे वो पॉजिटिव में हो चाहे वो, बात समझ में आई?
नेगेटिव में हो।
पक्का पक्का आ रही है सबको? ठीक है। ऑनलाइन जितने भी लोग हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक जरूर कर देना और कमेंट में मेरे को बताना आपको और नेक्स्ट कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए। आगे बढ़ते हैं। तो अब एक्सेलरेशन आपको मालूम है कि भैया दोनों केस में क्या हुआ, जब आपने तेजी से एक्सेलरेटर लिया तो आपकी गाड़ी की रफ्तार तुरंत बढ़ी। आखिर जीरो से सिक्सटी जाना तो दोनों केस में है, जब आपको लेट हो रही है और जब नहीं हो रही। बस अंतर क्या है, एक में आपकी गाड़ी की रफ्तार तुरंत जीरो से सिक्सटी गई और एक में जीरो से सिक्सटी जाने में समय लगा। तो मतलब जो रेट है चेंज होने का, स्पीड के चेंज होने का जो रेट है समय के रेस्पेक्ट में, वो एक में ज्यादा था एक में कम। और इसी चीज को कि समय के साथ साथ मतलब एक सेकंड में कितनी रफ्तार बदली, इसी क्वांटिटी को कौन बताता है? एक्सेलरेशन। कौन बताता है?
एक्सेलरेशन।
कौन बताता है?
एक्सेलरेशन।
मैं अकेला मैं ही गला फाड़ू ना, थोड़ा एनर्जी लाओ। हाँ, नीचे से द्वारिका भैया को आना पड़ जाए, क्या हो गया? हाँ चलो ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। कोई इमरजेंसी होती है तो आप फटाक से एकदम बहुत जल्दी स्पीड बढ़ाते हो, तो आपकी स्पीड किस रेट से चेंज हो रही है उसी को अपन क्या बोलते हैं? Acceleration. Rate of change of velocity with respect to time is called acceleration. या फिर आप ये भी बोल सकते हो change in velocity in one second, एक सेकंड में कितनी रफ्तार चेंज हुई, वेलोसिटी चेंज हुई, उसको अपन क्या बोलते हैं? एक्सेलरेशन। क्या बोलते हैं? एक्सेलरेशन। ठीक है, पक्का है ना? आगे बढ़े। तो अब कैसे निकालोगे? मान लो आपकी गाड़ी की रफ्तार हो गई पांच मीटर पर सेकंड से बीस मीटर पर सेकंड दस सेकंड में, तो चेंज कितने का हुआ? पांच से पच्चीस, पांच से पच्चीस या बीस, मान लो पांच से बीस, तो चेंज कितने का हुआ? पंद्रह का। तो कैसे निकालोगे? फाइनल माइनस इनिशियल। कैसे निकालोगे? फाइनल माइनस इनिशियल। तो इसीलिए याद रखना, फाइनल रफ्तार को अपन किससे डिनोट करते हैं? किससे डिनोट करते हैं?
V U A T
इनिशियल को, एक्सेलरेशन को और टाइम को। ठीक है, तो आपका चेंज इन वेलोसिटी, अपन ने क्या बोला कि कितनी रफ्तार चेंज हुई एक सेकेंड में, तो आपको क्या निकालना है? टोटल रफ्तार का चेंज अपॉन टाइम, तभी आ जाएगा ना एक सेकेंड में कितनी हुई। अगर टी टाइम में डेल्टा वी हुई तो एक सेकेंड में कितनी हुई? डेल्टा वी बाई टी। अगर टी टाइम में, टी टाइम में जो रफ्तार का चेंज आ रहा है वो आ रहा है डेल्टा वी, तो एक सेकेंड में कितना आएगा? तो एक सेकेंड में डेल्टा वी बाई टी, यही आएगा।
नंबर से बता देता हूँ। मान लो 10 सेकेंड में रफ्तार बदल रही है 20 मीटर पर सेकेंड की, तो एक सेकेंड में कितनी बदलेगी? 20 बाई दस। करते हो ना यूनिटरी मेथड, क्लास सिक्स में पढ़े थे पहली बार, है ना, वही बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। तो चेंज इन रफ्तार बाई टाइम टेकन, तो चेंज इन रफ्तार क्या हो जाएगी? Final minus initial by time. तो ये आ गया आपका पहला formula, a is equal to v minus u by t। वैसे तो पहला नहीं, इससे पहले भी speed equal to distance by time, velocity equal to displacement by time. बात समझ में आ रही है? Average speed equal to total distance by total time, average velocity equal to total displacement by total time, पूरा का पूरा क्लियर यहाँ तक? अपने दिमाग में एक बार कर लो, distance, displacement clear, speed, velocity, average speed, instantaneous speed clear, acceleration clear, पक्का? कोई डाउट, कोई समस्या हो तो बता देना भाई, ठीक है, पक्का? आगे बढ़े। हाँ, अब आते हैं यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। बाईस मिनट हो गए। यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन मतलब भैया एक्सेलरेट तो हो रही है, रफ्तार बढ़ तो रही है, लेकिन कैसे बढ़ रही है? यूनिफॉर्मली। मतलब स्टार्टिंग के एक सेकंड में दो मीटर पर सेकंड बढ़ा तो अगले एक सेकंड में भी दो, फिर अगले एक सेकंड में भी दो, और इसको बोलते हैं यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। और एक बहुत ही खुशी की बात है कि अपने सिलेबस में, नाइन्थ के सिलेबस में सिर्फ क्या है? Uniformly accelerated motion. Non uniformly accelerated motion का एक भी न्यूमेरिकल आपके सिलेबस में नहीं है, क्योंकि इसको नॉन यूनिफॉर्म मोशन का अगर आपको सिलेबस में क्वेश्चन दे दिया तो उसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन, जो आप लोगों को नहीं आता है, है ना। तो अगर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है तो ही आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, और अपन जितनी भी इक्वेशन डिराइव करेंगे वो सब किसके लिए है? यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। अरे ये तो बताया था ना जब तीनों इक्वेशन डिराइव कर रहा था कि ये तीनों की तीनों सिर्फ किसके लिए वैलिड है,
Uniformly accelerated motion.
किसके लिए वैलिड है?
Uniformly accelerated motion.
Non uniformly accelerated motion में अगर वो इक्वेशन लगाओगे तो पाप पड़ेगा, ठीक है, तो ऐसा नहीं करना है। तो यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन क्या, क्या होता है? जब बराबर स्पीड बढ़े बराबर टाइम में, तो उसको क्या बोलते हैं? Uniformly accelerated motion. If change in velocity of body is equal in equal interval of time, then the motion is called uniformly accelerated motion. ठीक है क्या? पक्का? हाँ, वैसे मैं तुम लोगों को बता दूँ, तुम लोगों की ये बुक को मैं और अपग्रेड कर रहा हूँ, इसमें कम से कम थर्टी फोर्टी, अ, एमसीक्यूज एक नंबर के जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं वो डाल रहा हूँ, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस डाल रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डाल रहा हूँ, एंड ये बुक को अपग्रेड कर रहे हैं अपन, है ना। फिर तुम लोगों को प्रिंसिपल ऑफिस भेजूँगा। <laughs> चलो, तो average speed of uniformly accelerated motion, याद रखना ये बात सिर्फ किसके लिए है, ये जो अपन अभी एवरेज स्पीड निकालेंगे ये किसके लिए निकाल रहे हैं?
Uniformly accelerated motion. Non uniformly accelerated motion के लिए ये एवरेज स्पीड अपन कभी भी नहीं लिखेंगे, है ना। तो ये मैंने आपको बताया था क्यों आता है, नंबर से करके बताया था, टू फोर सिक्स एट का एवरेज पहला प्लस आखिरी बाई टू, याद आ रहा है? जब बराबर बराबर यूनिफॉर्मली नंबर बढ़ते हैं, जब यूनिफॉर्मली नंबर बढ़ते हैं तो एवरेज कैसा होता है, पहला प्लस आखिरी बाई दो, है ना। सेम वैसे ही अगर यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन है तो आप एवरेज स्पीड क्या लिख सकते हो, initial plus final by two. भाई बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये बात, समझ में आई? यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए एवरेज स्पीड क्या लिखी जा सकती है, initial plus final by two, initial speed plus final speed by two, या एवरेज वेलोसिटी लिखना है तो initial velocity plus final velocity by two. और ये हमेशा वैलिड सिर्फ यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए वैलिड है। और इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि आप किसी भी चीज को अगर ड्रॉप करो तो जो मोशन होगा वो कैसा होगा, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, है ना। कोई भी चीज को अगर आप ड्रॉप करो धरती माता के फोर्स में तो हमेशा उसका मोशन कैसा होता है, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन। तो इसीलिए ये आपके काम की है, प्रैक्टिकल लाइफ आ गया, प्रैक्टिकल एग्जांपल, है ना। तो इसीलिए बहुत सारे मोशन ऐसे होते हैं जो यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन होते हैं, इसलिए इलेवेंथ में भी इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं कि अभी खाली नाइन्थ नाइन्थ में इंपॉर्टेंट है, इलेवेंथ में भी ये इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलो अब है तीनों इक्वेशन ऑफ मोशन का डेरिवेशन। फटाफट इसी में देखें कि अलग से करके दिखाऊं, इसी में देख लें। चलो तो पहला वाला का तो कुछ है ही नहीं भैया, पहला वाला अगर आया भी तो एक नंबर से ज्यादा का नहीं आएगा। क्या लिखना है, from definition of acceleration we know that a is equal to v minus u by t, सबको उधर भेज देना है, v को इधर छोड़ देना है, v is equal to u plus a t। पहला डेरिवेशन है भी क्या कुछ, ये बस डेफिनेशन लिखनी है और कुछ नहीं। पहला जो है वो कुछ नहीं करना है, अगर ये भी छोड़ के आए ना तो भैया फिर तो पढ़ाना ही बेकार है, फिर तो पढ़ाना छोड़ना पड़ेगा मेरे को। ठीक है, पहले मैं खाली लिखना है from the definition of acceleration, we know that a is equal to v minus u by t, सबको उधर भेज दो, v को इधर छोड़ दो, तो v is equal to u plus a t, कुछ भी नहीं है। हाँ डेरिवेशन है सेकंड और थर्ड, है ना। अब स्कूल में भी याद रखना, मान लो अगर तुम्हारे हाफ ईयरली में अगर एक आ गया है तो ऑब्वियसली फाइनल में अब टीचर सोचेगा कि भाई कुछ और दूं, अगर वही टीचर है तो, है ना। तो इसलिए ऐसा मैं हमेशा नहीं बोल रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट यही होगा, कई बार ऐसा होता है कि भाई अब टीचर भूल जाता है तो भाई हाफ ईयरली में भी सेकंड दे दिया तो थर्ड फाइनल में भी थर्ड सेकंड ही दे दिया कि ले भाई डिराइव कर दे इसको, है ना। बट कई बार ऐसा होता है कि भाई सेकंड आ गया तो नेक्स्ट टाइम क्या आएगा, थर्ड। इस टाइप से आप लोग पेपर को गैस किया करो खुद से, खुद से पेपर को गैस करना इज नॉट बैड। हाँ बट टीचर्स अगर आपको क्वेश्चंस बता दे रहे हैं इंपॉर्टेंट तो दैट इज बैड, है ना। ठीक है, क्लियर है? तो आप लोग खुद से कोशिश ज़्यादा से ज्यादा आप ये कर पाओ।
चलो तो अब दोनों सेकंड और थर्ड दोनों को डिराइव करने के लिए कुछ स्टेप्स सेम है। बताया था, याद आ रहा है? जंग तो नहीं लग गया बारिश के मौसम में? नहीं लगा है ना दिमाग में जंग? याद आ रहा है? मैंने बताया था दोनों के लिए कुछ कॉमन होता है। जैसे रुको, मैं इसमें करके दिखा देता हूं आपको फटाक से। क्या है, सबसे पहले लिखोगे कि दोनों तीनों इक्वेशन जो वैलिड है वो किसके लिए है, जब एक्सेलरेशन क्या होता है, कांस्टेंट, मतलब यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए ये वैलिड है। तो अब जब भी यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन होगा तो एवरेज वेलोसिटी मैं लिख सकता हूं u plus v by two लिख सकता हूं। अब अगर एवरेज स्पीड आ गया तो एवरेज स्पीड को टाइम से मल्टीप्लाई करूंगा तो टोटल डिस्टेंस आएगा, तो total distance is equal to average speed into time. बस यहां तक कॉमन है दोनों में, सेकंड में भी और थर्ड में भी। अब पहला इक्वेशन ऑफ मोशन लिखो, v is equal to u plus a t। अगर ये v की वैल्यू यहां पुट कर दोगे तो सेकंड डिराइव हो गया, और यहां से t की वैल्यू निकाल के यहां पुट कर दोगे तो थर्ड डिराइव हो गया। बात समझ में आई? करके दिखाऊं? कर देता हूं। मालूम था हाँ बोलोगे मेरे को। पहले सेकंड की थर्ड, सेकंड तो v is equal to u plus a t वहां पर पुट कर रहा हूं, तो s is equal to u plus v की जगह u plus a t into t by two, ठीक है, सब कुछ सेम है, बस यहां से v की वैल्यू जो थी u plus a t, ये u plus a t कहां पुट कर दिया, यहां पर, तो s is equal to u plus u plus a t into t by two, u plus u two u, two u by two u, a t by two, a t by two into t, बचा है अभी भी, तो u into बाहर ब्रैकेट के बाहर जो होता है वो अंदर के दोनों से मल्टीप्लाई होता है, पता है कि नहीं? नहीं पता तो फोर्थ क्लास में जाके बैठो। U t plus half a t into t t square, हो गया प्रूफ। टफ था क्या? टफ था क्या? एवरेज स्पीड लिखे यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन के लिए u plus v by two, average speed into time क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट। बस वैल्यू पुट कर दिए, पहले इक्वेशन ऑफ मोशन से v की वैल्यू यहां पुट कर दिया, हो गया डिराइव। बट हाँ, एग्जाम में ना आपको थोड़ा इज्जत से लिखना है, जैसे मैं यहाँ लिखा हूँ ना putting value of this and from here and there, इसलिए ये नोट्स दे दिया हूं मैं, ठीक है। उतना शॉर्टकट करोगे ना तो शॉर्ट में मार्क्स मिलेंगे, तीन का मार्क्स शॉर्ट होके एक डेढ़ हो जाएगा, ठीक है। तो प्रॉपर इज्जत से क्या कह रहे हो, देखो ब्रैकेट में लिखा हूँ v is equal to u plus a t put किए, है ना, सारी चीज जो कर रहे हो। थर्ड करके दिखाऊं डिराइव, थर्ड कर देते हैं भैया। अब क्या पुट कर रहे हैं, t की वैल्यू, अभी v की वैल्यू पुट किया था तो सेकंड डिराइव हो गया था, अब t की वैल्यू पुट करोगे तो थर्ड डिराइव हो जाएगा। कौन सा डिराइव होगा t की वैल्यू पुट करने पे, कौन सा? खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ, खड़े रहो, थोड़ा बोलोगे कम से कम खड़े होकर के, आवाज आनी चाहिए मेरे को, है ना। सोलह में कौन किया, यही लोग किए हैं।
बाद में।
बिजली बिल तुम्हारे पास भेजूँगा अगली बार, बता रहा हूँ मैं। चलो ठीक है, बैठ जाओ, बोलना है ना। हाँ, अब t की वैल्यू पुट करूँ तो यहाँ से t की वैल्यू निकालेंगे, थर्टी मिनट्स हो गए हैं। यहाँ से t की वैल्यू, t की वैल्यू कितनी आ जाएगी देखो, v minus u by a। ये u था उधर गया तो माइनस, ये a मल्टीप्लाई में था उधर गया तो डिवाइड, तो v minus u by a। तो यहाँ t के जगह मेरे को पुट करना है, तो s is equal to u, u plus v हो चाहे v प्लस u, एक ही बात है, v plus u by two into t के जगह क्या लिख दिए, v minus u by a। देखो ये a और ये टू दोनों डिवीजन में है, उधर चल जाएगा तो मल्टीप्लीकेशन में बन जाएगा, और ये a plus b into a minus b, a square minus b square. Tough था क्या? टफ था क्या? दो बार प्रैक्टिस करनी है घर जाके, आँख बंद करके, आँख बंद करके नहीं, कॉपी बंद करके, है ना, दो बार लिखने की प्रैक्टिस करनी है, उसके बाद तीन नंबर पक्का पेपर में, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं मित्रों, नींद में भी ये तीनों इक्वेशन याद होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं ग्राफ में। किसमें आते हैं? ग्राफ। ठीक है, इलेवेंथ में ग्राफ बहुत बड़ा है, लेकिन अभी आप लोगों के लिए बहुत छोटा सा वैल्यू है, बहुत छोटा सा फंक्शन है। थक गया मैं, स्टार्ट करें, स्टार्ट करें, नहीं करना है तो कल कर लेंगे। स्टार्ट करें, एक बार में क्यों नहीं बोलते, क्यों चार बार चिल्लाते हो मेरे को, क्यों उन्नति, दाक्षी? चलो हाँ, स्लोप। अब दो चीज, एरिया तो पता है आपको क्या होता है, अरे एरिया पता है क्या होता है। अब दूसरी चीज है स्लोप। स्लोप मतलब ढलान, स्लोप मतलब भाई इतने अच्छे नोट्स दे दिया हिंदी इंग्लिश में लिखे हुए, अब और क्या, हाँ स्लोप मतलब ढलान, ठीक है। तो अब स्लोप कैसे निकालते हैं आप खुद सोचो, जैसे अगर कोई भी लाइन है, जैसे ये लाइन है, इस लाइन की स्लोप निकालोगे तो ये स्लोप है और ऐसे बढ़ गई स्लोप, दोनों में अंतर क्या हुआ देखो, जैसे ही एक ये स्लोप है और ये स्लोप है, दो मान लो, ठीक है, एक स्लोप ये और एक स्लोप ये, दोनों में अंतर क्या हुआ देखो, जब ये था तो यहाँ पर y का चेंज कम था और x का ज्यादा, अब मैं स्लोप बढ़ा दूँगा तो देखो x कम हो गया और y बढ़ गया, देख रहे हो, यही अंतर आया ना। देखो यहाँ पर y कम था और x ज्यादा था, x में चेंज, स्लोप बढ़ाते जा रहा हूँ तो क्या हो रहा है, y बढ़ते जा रहा है, x कम होते जा रहा है। तो अपन ने यही डिफाइन किया है, y बाई x को क्या डिफाइन किया है, स्लोप। क्या डिफाइन किया है और क्या डिफाइन किया है स्लोप को,
Slope. Change in y upon change in x.
y में जो चेंज अपॉन x में जो चेंज, उसी को अपन ने क्या डिफाइन किया है, स्लोप। बात समझ में आ गई? चलो बस अब क्या याद रखना है आपको, धीरे सीधा सीधा आपको क्या याद रखना है, अगर डिस्टेंस टाइम ग्राफ है, क्या है? Distance time graph, distance time graph, तो अगर आपका डिस्टेंस टाइम ग्राफ है तो एक straight line parallel to X axis आपको क्या बताएगा? Rest. Straight line not parallel to X axis क्या बताएगा? यूनिफॉर्म मोशन। मतलब देखो ना, ये पूरी स्लोप कांस्टेंट है, है ना? और सर किसका स्लोप क्या देता है, किसका एरिया क्या है, ये लिख के बता देता हूं मैं आप लोगों को। यहाँ पर देखो ध्यान से, तीन ग्राफ के बारे में पढ़ना है अपन को, डिस्टेंस टाइम ग्राफ बोलो चाहे स्पीड टाइम ग्राफ बोलो, अपने लिए अभी यहाँ पर क्या मानेंगे? सेम, है ना। एक है वेलोसिटी टाइम ग्राफ, इसको पोजीशन टाइम ग्राफ बोलते हैं वैसे, और एक है एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ। तीन ग्राफ हैं आपके में बस, कौन कौन से? पोजीशन टाइम ग्राफ बोलो, है ना, या डिस्टेंस टाइम ग्राफ, एक है स्पीड टाइम ग्राफ और एक है एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ। तीन ग्राफ पढ़ने हैं। इज दैट क्लियर? पक्का? तेज से बोलना है। इज दैट क्लियर?
हाँ।
बोलने में भी आलस आ रहा है, बताओ भाई, गजब हो गया है। हाँ चलो, तो देखो इसका जो स्लोप है, ढलान, वो क्या बताएगा? वेलोसिटी। क्या बताएगा? और एरिया कुछ नहीं। वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप क्या बताएगा? एक्सेलरेशन। और एरिया क्या बताएगा?
Displacement.
डिस्प्लेसमेंट। ठीक है, और एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ का स्लोप क्या बताएगा? कुछ नहीं। और एरिया क्या बताएगा?
Change in velocity.
याद ही नहीं है कुछ, बताओ भाई, गजब हो गया, इतना मर मर के पढ़ाया हूं और कुछ याद नहीं करके आए हैं। हाँ, इसका स्लोप ये बताएगा, इसका स्लोप ये, इसका एरिया ये, इसका एरिया ये। अब याद रख सकते हो, इसका स्लोप ये, इसका स्लोप ये, पोजीशन टाइम ग्राफ का slope velocity, velocity time graph का स्लोप एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन का area change in velocity, velocity का एरिया चेंज इन पोजीशन मतलब डिस्प्लेसमेंट। याद रखोगे अब? इसका स्लोप ये, इसका स्लोप ये, इसका एरिया ये, इसका एरिया ये। ठीक है, अब याद रखोगे? अब तो तुरंत बता सकते हो। वेलोसिटी, पोजीशन टाइम ग्राफ का स्लोप क्या बताएगा? वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप क्या बताएगा? एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ का एरिया क्या बताएगा? चेंज इन वेलोसिटी। और वेलोसिटी टाइम ग्राफ का एरिया क्या बताएगा? चेंज इन पोजीशन मतलब डिस्प्लेसमेंट। बात समझ में आई? खत्म ग्राफ, चैप्टर खत्म। एक बार ये पढ़ लेना कौन कौन सा क्या क्या है। ठीक है, slope of speed time graph gives acceleration. अच्छा, ये सब बता दिया मैं पूरा का पूरा। अच्छा, ग्राफिकल मेथड से तीनों इक्वेशन ऑफ मोशन का डेरिवेशन नए बुक से हट गया शायद, है ना, तो इसलिए मैं इसको अभी स्किप कर रहा हूं। अच्छा, एक बात और नोट कर लिया जाए, ये जो आपका पूरा का पूरा सिलेबस अभी यहाँ पर चल रहा है, जो रिवीजन चल रहा है, ये एनसीईआरटी के लिए चल रहा है। कृपया बाकी सारे बोर्ड्स के लिए आप इसे देखें तो अपने बुक में और एक्स्ट्रा टॉपिक्स चेक कर लें कि कौन से छूटे हैं। ठीक है, एक चैप्टर खत्म। अच्छा अच्छा ये एक और है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। जब भी कोई ऑब्जेक्ट या पार्टिकल सर्कुलर पाथ में घूमे, है ना, कांस्टेंट स्पीड से, किससे? कांस्टेंट स्पीड। कांस्टेंट वेलोसिटी तो हो ही नहीं सकती क्योंकि डायरेक्शन तो चेंज हो रही है ना, डायरेक्शन चेंज हो रही है ना, तो कांस्टेंट वेलोसिटी तो हो ही नहीं सकती। अगर कांस्टेंट स्पीड से अगर सर्कुलर पाथ में कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है तो उसको क्या बोलते हैं? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। इससे ज्यादा कुछ है ही नहीं बस। When an object move in a circular path with uniform speed, its motion is called uniform circular motion. और जब भी ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में चल रहा है तो उसको अंदर की तरफ एक एक्सेलरेशन लगता है जिसको बोलते हैं सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। ठीक है, वेलोसिटी चेंज हुई ना, पहले वेलोसिटी देखो इधर थी, अब इधर, अब इधर, वेलोसिटी चेंज हुई, वेलोसिटी चेंज मतलब एक्सेलरेशन है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि क्या यूनिफॉर्मली सर्कुलर मोशन में एक्सेलरेशन जीरो होता है? नहीं, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में एक्सेलरेशन जीरो होता है क्योंकि स्पीड सेम है लेकिन वेलोसिटी चेंज हो रही है, और अगर डायरेक्शन भी चेंज हो रहा है मतलब फोर्स है, और फोर्स है तो एक्सेलरेशन है।
नहीं।
अरे अभी पढ़े ना F equal to M A Newton, अब तो सेकंड चैप्टर पढ़ चुके हैं, है ना, F equal to M A, अगर फोर्स है तो एक्सेलरेशन है। अगर ऑब्वियसली अगर कोई इधर जा रहा है, इधर जाने लगा तो धक्का तो लगा होगा, फोर्स तो लगा होगा, और फोर्स है तो एक्सेलरेशन है। तो uniform circular motion, speed constant है लेकिन फिर भी एक्सेलरेशन है। इसी के साथ आपका ये चैप्टर होता है समाप्त। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। बहुत सारे लाइव क्लासेस आपके यहाँ पर आने वाले हैं, nine tenth eleven twelfth, nine tenth का साइंस और मैथ्स का पूरा सिलेबस आपका यहाँ कंप्लीट कराया जा रहा है, और इलेवन ट्वेल्थ का सिर्फ और सिर्फ फिजिक्स। तो अगर आप इनमें से किसी भी चीज में इंटरेस्टेड हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देते, सब्सक्राइब कर सकते हैं, और वीडियो अच्छा लगे तो अपने सारे दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। ठीक है, फिर मिलेंगे आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए Sourabh Sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।